नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। वहीं अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बिरानवे रेलवे स्टेशनों का होगा कायाकल्प। inter परीक्षा केंद्र पर शिक्षकों के mobile फोन ले जाने पर रोक। Bihar विधानमंडल का टला budget सत्र, मंत्रिपरिषद के विस्तार पर सस्पेंस बरकरार। inter परीक्षा के पहले दिन इक्यावन परीक्षार्थी निष्कासित, एग्जाम से वंचित छात्रों की अप्रैल में होगी परीक्षा। मोहम्मद सिराज को प्लेइंग ग्यारह में नहीं मिली जगह, बीसीसीआई ने दी जानकारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। inter परीक्षा केंद्र पर शिक्षकों के mobile फोन ले जाने पर रोक। शिक्षा विभाग ने आधिकारिक पत्र जारी किया है। इसमें कदाचार मुक्त परीक्षा लेने के लिए नए फैसले लिए गए हैं। KK Pathak के आदेश पर शिक्षा विभाग ने जरूरी कदम उठाए हैं। इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि शिक्षक और, और अन्य कर्मी अब कार्यस्थल पर बिना mobile फोन के आएंगे। जिस भी कॉलेज में inter की परीक्षा का केंद्र बनाया गया है, वहां शिक्षक और गैर शिक्षण कर्मचारियों के फोन ले जाने पर प्रतिबंध है। आपको बता दें कि परीक्षा केंद्र से शिक्षकों की ओर से ऑनलाइन कक्षाओं का भी संचालन होता है। फिलहाल ये नया आदेश केवल डिग्री कॉलेजों के लिए मान्य है। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को इसकी जानकारी दे दी गई है। Bihar में बिरानवे रेलवे स्टेशनों का होगा कायाकल्प। Bihar में रेलवे के लिए रुपए दस हजार बत्तीस करोड़ का एलोकेशन दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ रेलवे का अंठानवे प्रतिशत विद्युतीकरण किया जा चुका है। वहीं अब राज्य के बिरानवे स्टेशनों का अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत पुनर्निर्माण होगा। पूर्व मध्य रेलवे के कई स्टेशन एयरपोर्ट जैसा दिखने वाले हैं। इधर बिहटा और औरंगाबाद रेलखंड का निर्माण कार्य जल्द शुरू होगा। डीडीयू व झाझा के बीच रेल लाइन निर्माण का अंतिम सर्वे भी जल्द पूरा किया जाएगा। फिलहाल यहां अंठानवे प्रतिशत रेल लाइन का विद्युतीकरण किया जा चुका है। केंद्र सरकार की ओर से रेलवे में यातायात सुविधा के लिए दो सौ चौवालीस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। Bihar विधानमंडल का टला budget सत्र, मंत्रिपरिषद के विस्तार पर सस्पेंस। Bihar विधानमंडल का budget सत्र एक बार फिर से टल गया है। इसी के साथ ही मंत्रिपरिषद के विस्तार पर सस्पेंस बरकरार है। मालूम हो कि राज्य में दस फरवरी से budget सत्र शुरू होने वाला था, लेकिन ये अब दस की जगह बारह फरवरी से होगा। बताया जाता है कि पहले विश्वास मत हासिल किया जाएगा, इसके बाद मंत्रियों के बीच विभाग का बंटवारा होगा। बारह फरवरी को नई सरकार विश्वास मत का प्रस्ताव पेश कर सकती है। वहीं राज्य में budget सत्र एक मार्च तक चलेगा। जानकारी के अनुसार दस फरवरी को राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर राज्य से बाहर रह सकते हैं। यही वजह है कि budget सत्र दो दिनों के लिए टल गया है।
inter परीक्षा के पहले दिन इक्यावन परीक्षार्थी निष्कासित, एग्जाम से वंचित छात्रों की अप्रैल में होगी परीक्षा। Bihar में inter की परीक्षा जारी है। एग्जाम के पहले दिन नौ जिलों से इक्यावन परीक्षार्थी निष्कासित हुए हैं। आपको बता दें कि नवादा जिले से सबसे अधिक 22 परीक्षार्थी निष्कासित किए गए। वहीं नौ परीक्षार्थी नालंदा जिले में परीक्षा से निष्कासित हो गए। इधर कई छात्र और छात्राएं ऐसे भी हैं जो देरी से पहुंचे और इस कारण उन्हें परीक्षा में शामिल नहीं होने दिया गया है। पहले दिन जहानाबाद, भागलपुर, नालंदा, शेखपुरा आदि जगहों पर देर से पहुंचने वाले परीक्षार्थियों ने जमकर हंगामा किया। भागलपुर के एक स्कूल में छात्रों ने पथराव तक किया है। इस दौरान पुलिस को हल्का बल प्रयोग करना पड़ा। मालूम हो कि एग्जाम से वंचित होने वाले स्टूडेंट्स को Bihar विद्यालय परीक्षा समिति दूसरा मौका जरूर देगी। इनके लिए अप्रैल के महीने में विशेष परीक्षा का आयोजन होगा। इसके लिए रिजल्ट जारी होने के एक सप्ताह के बाद विशेष परीक्षा की प्रक्रिया शुरू होगी। Bihar में सक्षमता परीक्षा को लेकर बनी कमेटी, KK Pathak होंगे अध्यक्ष। Bihar में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। वहीं अब कमेटी के गठन का फैसला लिया गया है। इसके अध्यक्ष शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak होंगे। ये कमेटी एक रिपोर्ट तैयार करेगी और इसे आठ दिनों में सरकार को सौंपेगी। इस कमेटी का काम होगा कि ये नियोजित शिक्षकों के मामले में विचार करे। एग्जाम में फेल होने से लेकर एग्जाम में शामिल होने वाले शिक्षकों की रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपा जाएगा। फिलहाल शिक्षा विभाग ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। सक्षमता परीक्षा पास करने के लिए नियोजित शिक्षकों को तीन अवसर मिलेंगे। आपको बता दें कि सक्षमता परीक्षा में कुल उनसठ विषयों की परीक्षा होगी। इसके अलावा 26 फरवरी से परीक्षा का आयोजन होगा। वहीं 5 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक एडमिट कार्ड को डाउनलोड किया जा सकता है। video और photography प्रतियोगिता में भाग लेने से फायदा, खास बातों का रखे ख्याल। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की ओर से photography और videography प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। EADVTPRD dot Bihar dot G O V dot in की website पर जरूरी निर्देशों की मदद से प्रतियोगिता का हिस्सा बना जा सकता है। यहाँ अपना नाम, पता, बैंक डिटेल्स आदि को भरना होगा। प्रतियोगिता की थीम पर ही फोटो और video को बनाना है। video की लंबाई 30 सेकेंड से 120 सेकेंड होनी चाहिए। वहीं इसका साइज एक जीबी तक होना चाहिए, जबकि फोटो का साइज 500 एमबी निर्धारित है। video को सोशल मीडिया हैंडल्स पर कैप्शन के साथ पोस्ट करके लिंक भरना है। किसी भी तरह की परेशानी हो, होने पर जन भागीदारी Bihar at the rate Gmail dot com पर संपर्क किया जा सकता है।
Bihar में सोलर पावर से चलेंगे कोल्ड स्टोरेज, बिजली की खपत होगी कम। Bihar में अब सभी कोल्ड स्टोरेज सोलर पावर की मदद से चलेंगे। इसके लिए सरकार ने 28 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है। बिजली की खपत को कम करना और बिजली के बिल को भी कम करना इसका मुख्य उद्देश्य है। कोल्ड स्टोरेज को सोलर पैनल से जोड़ने की तैयारी जारी है। बताया जाता है कि किसानों को सस्ती दरों पर कोल्ड दरें उपलब्ध हो जाएगी। किसानों को 35 फीसदी तक सब्सिडी देने की भी बात सामने आ रही है। किसान अपनी फसलों को बचाने के लिए कोल्ड स्टोरेज का निर्माण कर सकते हैं। कई ऐसे जिले जहां कोल्ड स्टोरेज की सुविधा नहीं है, वहां कोल्ड स्टोरेज का निर्माण भी होगा। गंगा की लहरों में स्पीड मोटर राइड का लुत्फ उठा सकेंगे पर्यटक। पटना में अब पर्यटक स्पीड मोटर राइड का लुत्फ उठा सकेंगे। यहां दीघा पर्यटन घाट पर वाटर राइड्स की गतिविधि शुरू हो चुकी है। गंगा की लहरों के बीच लोग मोटर राइड का लुत्फ उठा सकेंगे। अब तक लोग क्रूज में सवार होकर गंगा की सैर का आनंद उठाते थे। यहाँ दो क्रूज फिलहाल चलता है, लेकिन अब वाटर बोट की शुरुआत होने से लोगों को इसकी राइड का मजा लिया जा सकेगा। यहाँ तीन तरह के वाटर बोट्स लाए गए हैं। इसमें जेट अटैक, चार सीटर मोटर बोट और आठ से दस सीटर बोट है। जानकारी के अनुसार 200 से 500 रुपए खर्च कर आप इसकी सवारी कर सकते हैं। Bihar में सरकारी नौकरी में पैंसठ प्रतिशत आरक्षण मामले में टली सुनवाई। Bihar में सरकारी नौकरी में पैंसठ प्रतिशत आरक्षण मामले में पटना हाईकोर्ट में सुनवाई टल गई है। अब 4 मार्च को सुनवाई होगी। दरअसल राज्य में सरकारी नौकरी में ओबीसी, ईबीसी, एससी वर्गों को पैंसठ प्रतिशत आरक्षण देने का फैसला हुआ था। इसे कोर्ट में चुनौती दी गई थी। इस याचिका की सुनवाई फिलहाल टल गई है। याचिकाकर्ता का कहना है कि आरक्षण के नियम तर्क संगत नहीं है, इसी वजह से इसकी समीक्षा होनी चाहिए। आपको बता दें कि विधानमंडल के शीतकालीन सत्र में नीतीश सरकार ने आरक्षण से संबंधित विधेयक को पारित कराकर इसे लागू किया था। Bihar में मुखिया संघ ने दी आंदोलन की चेतावनी। Bihar में मुखिया संघ ने आंदोलन की चेतावनी दी है। इनका कहना है कि ग्राम पंचायतों के अधिकारों में कटौती हो रही है। बताया जाता है कि 7 फरवरी को जिला स्तर पर बैठक किया जाएगा। इसके बाद फिर से मांग पत्र को सौंपा जाएगा। वहीं सरकार को इन्होंने 10 फरवरी तक अपनी मांगों पर ध्यान देने का आग्रह किया है। ऐसा नहीं करने पर राज्य भर के मुखिया अनिश्चितकालीन हड़ताल करेंगे। इनका कहना है कि इन्हें सरकार से काफी उम्मीदें हैं। इन्होंने अपनी मांगों को लेकर डिप्टी सीएम विजय सिन्हा से मुलाकात भी की है।
Bihar में महंगी हो सकती है बिजली। Bihar में एक अप्रैल 2024 से नई बिजली दर को तय किया जाएगा। इसके लिए बिजली आपूर्ति कंपनियों की टैरिफ याचिका पर आज सुनवाई की जाएगी। Bihar विद्युत विनियामक के कक्ष में जन सुनवाई निर्धारित है। उम्मीद जताई जा रही है कि लोकसभा के चुनाव को देखते हुए इस साल फरवरी के महीने में ही नई दर की घोषणा होगी। बताया जाता है कि 40 पैसे प्रति यूनिट बिजली के दर को बढ़ाने का प्रस्ताव है। ये प्रस्ताव बिजली आपूर्ति कंपनी की ओर से दिया गया है। इधर उपभोक्ता पक्ष के लोग दर बढ़ाने का विरोध कर सकते हैं। Bihar में प्रदूषण का बढ़ा स्तर। Bihar में प्रदूषण के स्तर में बढ़ोतरी हुई है। राजधानी पटना सहित 11 जिलों की हवाओं में प्रदूषण है। राज्य के 6 जिलों में एयर क्वालिटी का इंडेक्स 300 से ज्यादा है। वहीं 12 जिलों में ये 200 से 300 के बीच है। ये लोगों की सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इससे बीमार और बुजुर्ग लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और इन्हें सावधानी बरतने की जरूरत है। आपको बता दें कि छपरा की हवा फिलहाल सबसे खराब है। यहाँ का एक्यूआई स्तर तीन सौ उनसठ है। वहीं Bihar शरीफ में एक्यूआई 348 तो राजगीर में ये 381 है। 27 फरवरी को होगा PMCH के नए ओपीडी भवन का उद्घाटन। PMCH के नए ओपीडी भवन का उद्घाटन 27 फरवरी को होगा। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसका उद्घाटन करेंगे। आपको बता दें कि इसी दिन blood bank, medical store, surgical store, multi utility building, nurse UG और पीजी हॉस्टल, 9 मंजिला पार्किंग भवन का भी उद्घाटन होगा। वहीं कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव को लेकर मार्च में अधिसूचना भी जारी किया जा सकता है। इसे देखते हुए आचार संहिता लागू होने से पहले निर्माणाधीन भवन के कुछ हिस्सों का उद्घाटन किया जा रहा है। अंतरिम बजट पेश होने के बाद Bihar में सियासत तेज, विपक्ष ने जताई नाराजगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अंतरिम बजट को पेश किया है। इसके बाद अलग-अलग पार्टियों की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जदयू के सांसद ललन सिंह ने इस बजट को लेकर खुशी जाहिर की है। वहीं विपक्ष ने इसको लेकर नाराजगी जताई है। सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि केंद्र और राज्य में एनडीए गठबंधन की सरकार होने से विकास कार्यों को गति मिलेगी और राज्यवासियों की बेहतरी होगी। उन्होंने इस बजट के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया है। आरजेडी के प्रवक्ता चितरंजन गगन का कहना है कि वित्त मंत्री ने Bihar का नाम तक नहीं लिया। उन्होंने इस बजट को लेकर कहा है कि खाली लिफाफे में चुनावी भाषण दिया गया है।
मोहम्मद सिराज को प्लेइंग 11 में नहीं मिली जगह, बीसीसीआई ने दी जानकारी। मोहम्मद सिराज को प्लेइंग 11 में जगह नहीं दी गई है। बीसीसीआई ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट शेयर कर कर इसकी जानकारी दी है। मोहम्मद सिराज को इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में भारतीय स्क्वाड में रिलीज किया जाएगा। आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के बीच सीरीज का दूसरा मैच विशाखापट्टनम के राजशेखर रेड्डी ACA VDCA cricket stadium में चल रहा है। वहीं सिराज के बारे में बता दें कि उन्होंने पहले टेस्ट मैच में एक भी विकेट नहीं लिया था। इधर आवेश खान को टीम में शामिल किया जा रहा है। वहीं रजत पाटीदार को दूसरे मैच में मौका मिला है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पंकज कुमार दास, मनीष कुमार, नौशाद राजा, राजकिशोर महतो, मंजय कुमार, कृति कुमारी, नवल किशोर झा, सुकुमार सिंह बादल, मुकेश मेहता, अतीक खान, विवेक मिश्रा, छोटू राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार केंद्र सरकार का बजट Bihar के लिए कितना फायदेमंद है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।